नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। आइए आज हम सभी जानते हैं मूली खाने के फायदे और नुकसान के संबंध में। मूली हमारे सलाद का आम हिस्सा है और यह बहुत सारे रस के साथ स्वाद में तीखी या मीठी होती है। मूली विभिन्न आकार में सफ़ेद, लाल, बैंगनी या काले रंग की होती है। यह लंबी और बेलनाकार या गोल हो सकती है। यह कच्ची या पकाकर खाई जाती है। मूली के बीज से प्राप्त तेल का उपयोग कई उत्पादों और स्वास्थ्य प्रयोगों के लिए किया जाता है। मूली में पत्तियां, फूल, फली और बीज होते हैं। मूली का वैज्ञानिक नाम रफानस सैटाइवस है। मूल रूप से एशियाई बाजारों के कुछ हिस्सों में मूली को डिकॉन के रूप में भी जाना जाता है। आइए जानते हैं इसके लाभों के बारे में। सबसे पहले मूली के पत्ते के फायदे पीलिया रोग में बेहद ही उपयोगी माने जाते हैं। मूली लीवर और पेट के लिए बहुत अच्छी होती है और यह शरीर से विषैले पदार्थों को निकालने का भी कार्य करती है। इसका मतलब है कि यह रक्त को शुद्ध करती है और जहरीले पदार्थ और कचरे को नष्ट करती है। पीलिया के इलाज में यह बेहद उपयोगी होती है क्योंकि यह बिलीरुबिन को निकालती है और इसके उत्पाद के स्तर को सामान्य भी रखती है। यह लाल रक्त कोशिकाओं को भी नष्ट होने से रोकती है। रोजाना सुबह एक कच्ची मूली सोकर उठने के बाद ही खाते रहने से कुछ ही दिनों में ही पीलिया रोग ठीक हो जाता है। 60 मिलीलीटर मूली के पत्ते का रस एवं 15 ग्राम खांड मिलाकर पीने से पीलिया रोग में आराम आता है। मूली के फायदे करेंगे आपको बवासीर से मुक्त। जी हाँ, मूली अपचनीय कार्बोहाइड्रेट से बनी हुई है। यह पाचन वाटर रिटेंशन में मदद करती है और कब्ज को ठीक करती है, जो बवासीर के प्रमुख कारणों में से एक है। एक अच्छे डिटॉक्सीफायर के रूप में यह बहुत जल्दी बवासीर के लक्षणों को ठीक करने में मदद करती है। इसका रस भी पाचन और बवासीर के लक्षणों से राहत दिलाता है। मूली के बीज का उपयोग वजन को कम करने के लिए भी आप कर सकते हैं। मूली के सेवन से आपकी भूख शांत रहती है। इसमें पचने योग्य कार्बोहाइड्रेट्स भी कम होते हैं और इसमें बहुत अधिक पानी होता है, जिससे यह वजन कम करने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छा आहार का विकल्प हो जाता है। इसके अलावा यह फाइबर में उच्च और ग्लाइसेमिक इंडेक्स में कम होती है, जिसका अर्थ है कि वे नियमित आंतों के कार्यों में वृद्धि करते हैं, जिससे वजन घटाने में मदद मिलती है और सभी शारीरिक प्रक्रियाओं के लिए चयापचय की कार्यक्षमता को बढ़ाता है। मूली खाने का एक अन्य लाभ है कि ये आपको हृदय रोग से बचाता है। मूली एंथोसाइनिन का एक अच्छा स्रोत है, जो एक प्रकार का फ्लेवोनोइड्स है।
जो न केवल मूली का रंग देते हैं बल्कि कई स्वास्थ्य लाभ भी प्रदान करते हैं। एंथोसाइनिन कई चिकित्सा अध्ययनों का विषय रहा है और सकारात्मक तरीके से हृदय रोग की घटना को कम करने के साथ जुड़ा हुआ है। इसीलिए मूली के सेवन से हृदय विकारों का खतरा कम हो जाता है। मूली के औषधीय गुण हैं कैंसर में लाभकारी। चूँकि मूली एक डिटॉक्सीफायर है और विटामिन सी, फोलिक और एंथोसाइनिन में समृद्ध होती है, इसलिए यह कई प्रकार के कैंसर, विशेष रूप से कोलन, किडनी, आंतों, पेट और मौखिक कैंसर के उपचार में लाभकारी है। इसके अलावा मूत्राशय में पाए जाने वाले आइसोथियोसाइनेट का कैंसर कोशिकाओं के आनुवंशिक मार्ग पर एक बड़ा प्रभाव पड़ता है। मूली का उपयोग आपको सफ़ेद दाग से भी छुटकारा दिलाता है। जी हाँ, सफ़ेद दाग को मेडिकल भाषा में विटिलिगो या ल्यूकोडर्मा कहा जाता है। मूली अपने डिटॉक्सिफिकेशन और एंटी कार्सिनोजेनिक गुणों के कारण ल्यूकोडर, ल्यूकोडर्मा के उपचार में उपयोगी होती है। मूली के बीज इसके उपचार में उपयोग किए जाते हैं। बीजों का पाउडर बनाएं और सिर के अदरक के रस या गायों के मूत्र में भिगोएं और फिर सफ़ेद पैच पर लगाएं। आप मूली को खाकर भी ल्यूकोडर्मा के उपचार में सहायता पा सकते हैं। मूली के लाभ हैं एक अन्य कि ये कब्ज को दूर करती है। जी हाँ, मूली फाइबर में उच्च होती है और यह कब्ज के लक्षणों को दूर करता है। ये ढीले आंतों को मजबूत करने और ढीली मल या दस्त से छुटकारा पाने में भी मदद कर सकती है। इसके अलावा मूली पित्त के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए जानी जाती है। पित्त पाचन के सबसे महत्वपूर्ण भागों में से एक है और लीवर और पित्ताशय की थैली दोनों को बचाने में भी मदद करते हैं। मूली खाने के फायदे हैं श्वसन तंत्र के लिए बेहद उपयोगी। मूली एक विरोधी कंजेस्टिव है, जिसका मतलब है कि यह श्वसन तंत्र की रुकावट को कम कर देता है, जिसमें नाक, गले, वायु पाइप और फेफड़ों में जलन होती है, जो सर्दी, संक्रमण, एलर्जी और अन्य कारणों से हो सकती है। यह निसंक्रामक और विटामिन में समृद्ध है, जो संक्रमण के श्वसन प्रणाली की रक्षा करती है। मूली में मौजूद इसका तीखापन एक मजबूत प्राकृतिक मसाला होता है, जो बीमारी को रोकने के लिए बहुत अच्छा होता है और यह गले में अतिरिक्त बलगम को भी समाप्त कर देता है। इसके अलावा मूली गले में आराम और साइनस को दूर करने के लिए भी उपयोगी मानी जाती है। इसके अलावा ये उच्च रक्तचाप को कंट्रोल करती है।
जी हाँ, मूली पोटेशियम का एक बहुत अच्छा स्रोत है। पोटेशियम को उच्च रक्तचाप को कम करने के लिए सकारात्मक रूप से पोटेशियम को उच्च रक्तचाप को कम करने के लिए सकारात्मक रूप से जुड़ा हुआ है, क्योंकि जब यह संवहनी बेड की धमनी आपूर्ति से संपर्क करता है तो यह रक्त वाहिकाओं को आराम दे सकता है और इसीलिए रक्त के प्रवाह को बढ़ाता है। यह रक्त के प्रवाह को चौड़ा करके रक्तचाप को कम करता है। इसके अलावा मूली में एक खास तरह का एंटी हाइपरटेंसिव नामक तत्व पाया जाता है जो कि हमारे उच्च रक्तचाप के स्तर को कंट्रोल करता है। इसीलिए रक्तचाप रोगियों को अपने आहार में मूली को शामिल करना चाहिए। इसके अलावा मूली का लाभ मधुमेह में भी होता है। मूली लंबे समय से कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स के लिए जानी जाती है, जिसका अर्थ है कि इसके सेवन से रक्त शर्करा के स्तर पर असर नहीं होता है। यह खून की मात्रा में शर्करा के अवशोषण को नियंत्रित करने में भी मदद करती है। इसीलिए मधुमेह रोगियों के लिए मूली का सेवन लाभदायक होता है। मूली के गुण हैं त्वचा के लिए बेहद लाभकारी। जी हाँ दोस्तों, मूली में मौजूद विटामिन सी, फास्फोरस, जिंक और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स त्वचा के लिए अच्छी होती हैं। मूली में मौजूद पानी भी त्वचा में स्वस्थ नमी के स्तर को बनाए रखने में मदद करता है। कच्ची मूली को कसकर आप अच्छी तरह से अपने चेहरे को साफ कर सकते हैं और यह एक बहुत ही अच्छा फेस पैक के रूप में कार्य करती है। इसकी निसंक्रामक गुणों के कारण मूली शुष्क त्वचा, मुहासे, चकत्ते और दरारें जैसे त्वचा विकारों को साफ करने में सहायता करती है। मूली के जूस के फायदे आपको बुखार में भी मिल जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, मूली बुखार के कारण शरीर के तापमान और सूजन को कम करने में राहत देती है। इसके लिए मूली के रस को काले नमक के साथ मिश्रित करके पीना चाहिए और मूली एक बहुत ही अच्छे कीटाणुनाशक के रूप में कार्य करती है। इसीलिए मूली संक्रमण से भी लड़ती है जो बुखार पैदा कर सकते हैं। इसके अलावा मूली के बीज के फायदे गुर्दे के लिए भी बेहद उपयोगी माने जाते हैं। मूत्रवर्धक, शुद्धिकारक और निसंक्रामक के रूप में मूली लीवर संबंधी विकारों के उपचार में सहायता करती है और अच्छी तरह से किसी भी संक्रमण से गुर्दे की रक्षा करती है। मूली का रस भी पेशाब के दौरान सूजन और जलन का इलाज करता है। यह गुर्दों को साफ भी करता है और गुर्दे और मूत्र प्रणाली में संक्रमण को रोकता है। इस प्रकार यह विभिन्न मूत्र संबंधी विकारों के उपचार में मदद करता है। हाइड्रेटेड रहने का शानदार तरीका है मूली। जी हाँ, मूली पानी से युक्त होती है, इसलिए यह आपके शरीर को हाइड्रेटेड रखने का एक शानदार तरीका होती है, जो स्वास्थ्य के कई अलग-अलग हिस्सों के लिए फ़ायदेमंद है। हाइड्रेटेड रहने का सबसे महत्वपूर्ण प्रभाव हमारे पाचन तंत्र पर पड़ता है। हाइड्रेटेड रहने से कब्ज से राहत मिलती है, पाचन की दक्षता में सुधार होता है।
प्रतिरक्षा प्रणाली में सुधार के लिए भी आपको मूली का सेवन करना चाहिए। आपके आहार में मूली को जोड़ने के कई अनगिनत कारण हैं, लेकिन आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली में सुधार सबसे महत्वपूर्ण है। सलाद में प्रतिदिन आधा कप मूली खाने से आप लगभग 15 प्रतिशत विटामिन सी को प्राप्त कर सकते हैं। विटामिन सी आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को ही नहीं बढ़ावा देती है, बल्कि यह शरीर पर अन्य सभी उच्च प्रभावों के कारण भी सुपर विटामिन का कार्य करती है। यह आपके चयापचय को विनियमित करने में मदद करती है। इसके साथ साथ ये लीवर के लिए भी बेहद उपयोगी मानी जाती है। मूली लीवर और पित्ताशय की थैली के कार्यों के लिए विशेष रूप से फायदेमंद है। यह पित्त और बिलीरुबिन एसिड और एंजाइम के उत्पादन और प्रवाह को विनियमित करती है। इसके अलावा यह रक्त के अधिक बिलीरुबिन को भी हटा देती है। मूली की नियमित खपत संक्रमण और अल्सर से आपके जिगर और पित्ताशय की थैली की सुरक्षा रखती है। मूली लीवर और पित्ताशय की थैली के कार्यों के लिए विशेष रूप से फायदेमंद है। यह पित्त और बिलीरुबिन एसिड और एंजाइम के उत्पादन और प्रवाह को विनियमित करती है। इसके अलावा यह रक्त में अधिक बिलीरुबिन को भी हटा देती है। मूली की नियमित खपत संक्रमण और अल्सर से आपके जिगर और पित्ताशय की थैली की सुरक्षा रखती है। मूत्रवर्धक, शुद्धिकारक और निसंक्रामक के रूप में मूली लीवर संबंधी विकारों के उपचार में सहायता करती है। इससे मूत्रवर्धक गुण लीवर में जमा हुए विषाक्त पदार्थों को दूर करने में मदद करते हैं और रक्त में विषाक्त पदार्थों के संचय को कम करते हैं, जिससे लीवर में उनकी एकाग्रता कम हो जाती है। इसके साथ साथ मूली के कुछ एक नुकसान भी हैं, वो भी आइए जानते हैं, क्योंकि कोई भी औषधि होती है उसका जितना फ़ायदा होता है उतना ही नुकसान भी होता है अगर आप उसका सही मात्रा में उपयोग नहीं करते हैं तो। मूली के साथ मछली का सेवन नहीं करना चाहिए। मूली खाने के तुरंत बाद दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। गलत खाद्य संयोजन के नियमों के मुताबिक काले चने के साथ मूली को खाने से मना किया गया है। इसके अधिक सेवन से भूख में कमी, मुंह और गले में दर्द और सूजन इत्यादि हो सकता है, इसीलिए इसका अत्यधिक मात्रा में सेवन ना करें। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।